Hello friend, welcome back my channel friend. Friend मैं गौरव आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल the Gyaani Stock Market में। और आज हम डिस्कशन करने वाले हैं मंडे के लेवल के लिए Nifty और BankNifty कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे इंटरडे के लिए वो देख लेंगे। और अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करना चाहते हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपके पास नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँचते रहें। जो भी हम अपडेट डालते हैं, चाहे वो स्टॉक से रिलेटेड हो चाहे वो लेवल से रिलेटेड हो, वो आपके पास तक पहुँचते रहेंगे और आप जो है पैसा मार्केट से बनाते रहेंगे। सो चलते हैं डिस्कशन की तरफ फ्रेंड, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे, लॉन्ग टर्म की बात करें चाहे शॉर्ट टर्म की बात करें। सो आज आपने देखा Nifty और BankNifty के अंदर गैप डाउन देखने को मिला और BankNifty के अंदर इतना बड़ा गैप डाउन रहा कि वो फिल ही नहीं कर पाया और कंटिन्यूसली नीचे की तरफ चलता रहा। वहीं पे Nifty50 ने गैप डाउन मारने के बाद गैप फिल करते हुए क्लोजिंग भी काफ़ी अच्छी रखी है, मतलब कि 700 के लेवल के ऊपर ही क्लोजिंग रखी है। तो Nifty50 की क्लोजिंग काफ़ी अच्छी रही है। सो पिछले कुछ दिनों से आपने अगर Nifty50 को देखा होगा, एक अच्छा खासा फॉल मिला था हमें, जो ये फॉल था अठारह आठ सौ अस्सी के लेवल के आसपास गया था, ठीक है ना। इस लेवल के आसपास आने के बाद इसने सपोर्ट लिया था, उसके बाद कंटिन्यूसली एक काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिली है, जो वापस एक वी शेप रिकवरी इसको मिली है। और इंपॉर्टेंट जो लेवल था ऊपर का वो था, हमने बताया भी था उन्नीस आठ सौ पचास वाला एक इंपॉर्टेंट इसका एक रेजिस्टेंस था। इस लेवल के पास इसके पास एक रेजिस्टेंस था और कंप्लीटली उसी लेवल के पास आके इसने एक रेजिस्टेंस भी लिया है। तो अब देखने वाली बात है क्या ये रेजिस्टेंस रहने वाला है या ये डबल बॉटम बनाने के बाद इसको ब्रेक करके ऊपर जाएगा या वापस से फिर से फॉल करने वाला है। तो अब ये सिचुएशन थोड़ी सी देखने वाली बनने वाली है कि कब ये इसको ब्रेक करेगा या नहीं करेगा। अगर ये इसको ब्रेक करता है ऊपर की साइड तो डेफिनेटली फिर आपको फर्दर मूव मिलने वाला है जो इसको ऑल टाइम हाई की तरफ ले जाएगा। अदरवाइज अगर ये ब्रेक नहीं करता तो डेफिनेटली फिर ये फॉल करने वाला है और ये फॉल करेगा तो इतने कहाँ तक करेगा, उन्नीस पाँच सौ या उन्नीस तीन सौ की तरफ आएगा, तो वो देखने वाली बात रहेगी। तो अभी आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना है इस लेवल के पास, क्योंकि एक क्रिटिकल लेवल के पास आके फिर से ये खड़ा हो चुका है। तो दीपावली के बाद इसने काफ़ी अच्छे मूव तो दे दिए हैं। क्या अब ये फाइनल मूव है, इसके ऊपर जाना है या नहीं जाना है, ये आपको अब आने वाले दिन में पता चलने वाला है। यानी कि मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे को आपको पता चल जाएगा किस टाइप के मूव इसमें होने वाले हैं। तो अब ये क्रिटिकल लेवल के पास आगे खड़ा हुआ है, तो थोड़ा सा केयरफुल होकर आपको ट्रेड करने हैं आगे के लिए, ठीक है। तो ये लॉन्ग टर्म का थोड़ा सा व्यू है, तो इसको आपको देख के चलना है ताकि आप केयरफुल होकर ट्रेड बना सकें। तो इंपॉर्टेंट एक रेजिस्टेंस है उन्नीस आठ सौ पचास का, अगर इसके ऊपर सस्टेन करना चालू कर गया ये जिस दिन भी, तो डेफिनेटली फिर फर्दर मूव इसके लिए ऑल टाइम हाई की तरफ होने वाले हैं। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रख के चलना है अब आपको, ठीक है। अगर मैं इसके अब डे लेवल की बात करूं, यानी कि इंटरडे की बात करूं, तो वो कौन से इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो गैप डाउन लगने के बाद मैंने आपको बताया था एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट मैंने नीचे की तरफ बोला था, वो बोला था मैंने उन्नीस छः सौ चालीस की एक रेंज का मैंने आपको सपोर्ट बोला था। अगर इस रेंज में आता है तो डेफिनेटली यहाँ पे सपोर्ट लेगा। तो गैप डाउन खुलने के बाद आपने देखा ना कि तकरीबन उन्नीस नौ, उन्नीस छः सौ साठ के आसपास इसने सपोर्ट लिया है। अगर लो देखोगे तकरीबन इसी रेंज में ने सपोर्ट लिया है। तो मैंने आपको बोला था अगर इसको ऊपर जाना है तो आपको निकलने देना किसके ऊपर, उन्नीस सात सौ बीस के ऊपर। उन्नीस सात सौ बीस के ऊपर टिकेगा तो आप बाइंग करके चल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आपने देखा होगा ये पाँच मिनट की कैंडल आप छोड़ दो तो अगली पाँच मिनट की कैंडल अगर आप देखोगे तो उन्नीस सात सौ चालीस के आसपास इसने अच्छा सपोर्ट लिया है। तो अब अगर आप चाहते तो इस रेंज के आसपास से अपनी एक कॉल ले सकते थे और इसके नीचे का एसएल लगा के यहाँ पे कहीं एसएल लगा के अपना प्ले कर सकते थे और एक अपना अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते थे ऊपर की तरफ का, जो आपको आज के डे में सेटिस्फाई कर सकता था। इतना अच्छा खासा मूव मिल चुका था। तो जो लेवल दिए जा रहे हैं अगर आप फोकसली वॉच करोगे तो डेफिनेटली पैसा बनेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी जो लेवल दिए जा रहे हैं, ठीक है। सो कल के लिए यानी कि मंडे के लिए आपको क्या ध्यान रखना है, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे मंडे के दिन के लिए, वो ध्यान रखना, क्योंकि जिस हिसाब से Banknifty में फॉल आया है Nifty50 के अंदर वो फॉल नहीं आया है, तो इसलिए थोड़ा सा लग रहा है कि वापस से फर्दर मूव कर सकता है ये ऊपर के लिए, तो थोड़ा केयरफुल रहना है आपको अभी, ठीक है ना। नीचे का ट्रेड अभी मत बनाने की कोशिश करना जब तक ये फर्दर डाउनफॉल ना दे दे एक अच्छी तरीके से, ठीक है ना। जिस हिसाब से Banknifty में फॉल आया है पर इसके अंदर नहीं आया, तो ऐसा लग रहा है कि शायद ये फर्दर फॉल ऊपर की तरफ कर सकता है, तो इसलिए थोड़ा सा केयरफुल रहना है आपको अभी, ठीक है। तो कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे अपसाइड की अगर मैं बात करूँ, देखो अपसाइड आपको क्या ध्यान रखना है, कॉल साइड आपको क्या ध्यान रखना है Nifty50 के अंदर। अगर Nifty50 आपको मूव देता है तो वो होगा उन्नीस सात सौ बीस के ऊपर। तो अगर Nifty50 उन्नीस सात सौ बीस के ऊपर टिका रहता है, ठीक है ना, इकतीस के आसपास क्लोजिंग आई है, तो इसी रेंज के ऊपर फिर से टिकता है, इसी रेंज के ऊपर खुलता है और इसी रेंज के ऊपर टिकता है, तो आपको बाय करके चलना है, अपनी कॉल लेके चलनी है ऊपर की तरफ के लिए, जिसमें आपका पहला टारगेट अचीव होगा उन्नीस सात सौ अस्सी और आठ सौ तक के लेवल इसमें आते हुए दिखेंगे। यानी कि जो फर्दर मूव होंगे या यहाँ पे हडल लेगा, अदरवाइज यहाँ पे इसको लेना ही लेना है, यानी इसको निकालेगा तो पक्का यहाँ मिलेगा, आठ सौ में मिलेगा, अदरवाइज सात सौ अस्सी भी, भी हडल ले सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो। तो बाय करके चलना है, उन्नीस सात सौ बीस के ऊपर टिकता है तो बाय करके चलना है आपको उन्नीस सात सौ अस्सी के लिए, फिर आठ सौ के लिए। ये लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसमें आप अपनी कॉल लगा सकते हो, कौन सी, उन्नीस सात सौ वाली कॉल से प्ले कर सकते हो, ठीक है ना, उन्नीस सात सौ वाली कॉल से प्ले करके चल सकते हो अगर ये उन्नीस सात सौ के बीस के ऊपर टिका रहता है तो। पहला टारगेट आपको कहाँ मिलेगा, उन्नीस सात सौ बीस के ऊपर निकलता है उन्नीस सात सौ अस्सी, फिर आठ सौ के रेंज में जाएगा। अगर ये भी निकाल देता है तो फिर आपको फर्दर मूव मिलने वाला है इसका उन्नीस आठ सौ पचास और पिचहत्तर वाला, ये एक इंपॉर्टेंट रेंज रहेगी। अगर उन्नीस सात उन्नीस आठ सौ पचास और पिचहत्तर के ऊपर टिक गया ये, यानी इस लेवल को निकाल दिया, तो डेफिनेटली पक्का ऊपर का मूव आने वाला है, बड़ा मूव होगा, और वो होगा उन्नीस नौ सौ बावन का, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल होने वाले हैं, तो इसको आपको ध्यान में रख के चलना है। अगर Nifty50 उन्नीस सात सौ बीस के ऊपर टिकेगा तो ही आपको बाय करके चलना है उन्नीस सात सौ अस्सी और आठ सौ की रेंज के लिए। अगर उन्नीस सात सौ अस्सी और आठ सौ की रेंज में भी निकाल देता है ऊपर की साइड, फिर फर्दर मूव होने वाला है इसका आठ सौ पचास और पचहत्तर वाला, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा, इसको ध्यान में रखना है। अगर बहुत बड़ा गैप अप खुल जाता है, ठीक है, अगर सपोज मान के चलो यहाँ से गैप अप खुल जाता है और सात सौ अस्सी या आठ सौ की रेंज में खुल जाता है, तो आपको वेट करना है। अगर इस रेंज में कहीं गैप अप आ जाता है और यहाँ कहीं ये वेट कर रहा है, यहाँ पे कहीं टाइम बिता रहा है, अगर नीचे की साइड टाइम बिता रहा है, आठ सौ कंप्लीटली हडल बना हुआ है, तो फिर आपको पुट प्ले करनी है वहाँ से, फिर कॉल मत प्ले करना। अगर कंटिन्यूसली आधा घंटा तीस मिनट पच्चीस मिनट इसने आठ सौ उन्नीस आठ सौ की रेंज में टाइम बिता दिया और नहीं ऊपर ब्रेक कर पा रहा है, तो डेफिनेटली फिर नीचे की तरफ फॉल करेगा, तो आपको पुट बाय करके चलनी है, ठीक है। और वहीं अगर मैं डाउन साइड बात करूं आपकी, तो डाउन साइड कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे, देखो पुट साइड आपको कौन से लेवल मिलने वाले हैं नीचे की साइड के। अगर Nifty 50 उन्नीस सात सौ के नीचे सस्टेन करता है, उन्नीस सात सौ के नीचे सस्टेन करता है, इस लेवल के नीचे सस्टेन करता है, तो आपको फिर नीचे के लिए प्ले करना है। पहला टारगेट क्या अचीव होगा, आज का जो इसका लो है उन्नीस छः सौ साठ, ठीक है। फर्दर अगर फॉल करा उन्नीस छः सौ साठ के नीचे फॉल करा तो फिर 580 इमीडिएट सपोर्ट होने वाला है। अगर 580 निकलेगा तभी आपको वो गैप फिल करने जाएगा, जो गैप अप पड़ा था ना 200 पॉइंट वाला, तो फिर वो उस रेंज को फिल करने जाएगा। तो ध्यान रखना है उन्नीस पाँच सौ अस्सी इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहने वाला है। अगर उन्नीस पाँच सौ अस्सी निकला तभी आपको फर्दर बड़ा फॉल दिखेगा, जो इसको गैप फिल करवाता हुआ कहाँ लेके जाने वाला, 400 वाली रेंज में लेके जाएगा। तो ये ध्यान रखना है आपको डाउन साइड पे अगर बड़ा गैप डाउन खुल जाए तो 580 के पास देखना सपोर्ट ले रहा है नहीं ले रहा है। अगर 580 पे सपोर्ट लेना है फिर आपको कॉल बाय करके चलनी है, अगर बड़ा गैप डाउन आ जाए तो, ठीक है। तो ये लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे मंडे के लिए, इनको केयरफुली वॉच करना, जिस साइड भी निकलेगा आपको प्ले करना है और अपना प्रॉफिट बना के चलना है, ठीक है ना। अगर आपको डाउन साइड प्ले करना है तो सेम उन्नीस सात सौ वाली पुट से ही प्ले कर सकते हो। अगर ये फॉल कर रहा है, फ्लैट खुल के फॉल कर रहा है उन्नीस सात सौ के नीचे, तो उन्नीस सात सौ वाली पुट से आप प्ले करके अपना प्रॉफिट बुक कर सको अकॉर्डिंगली, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको। अगर मैं इसके ओ आई डाटा की बात करूँ, देखो ओ आई डाटा में क्या दिखेगा, हमारी एवरेज क्लोजिंग उन्नीस सात सौ, उन्नीस सात सौ इकतीस पे आई है हमारी एवरेज क्लोजिंग, ठीक है। तो आप उन्नीस सात सौ पे देख लो, पिचहत्तर हज़ार आपको दिखेंगी कॉल राइट, मतलब कोई बड़ा नंबर नहीं है। बड़ा नंबर कहाँ देखने वाला है आपको, उन्नीस आठ सौ पे एक लाख इकहत्तर हज़ार का नंबर है, ठीक है। तो उन्नीस आठ सौ और उन्नीस आठ सौ पचास एक इंपॉर्टेंट रेंज है। अगर इस रेंज के ऊपर टिका ये Nifty Nifty 50 डेफिनेटली आपको फर्दर मूव बड़ा होने वाला है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। तो फर्दर जो बड़ा मूव होगा वो उन्नीस नौ सौ, उन्नीस नौ सौ बावन के आसपास का होने वाला है, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है। उन्नीस आठ सौ पचास एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है Nifty 50 के लिए, ठीक है। अगर इसके आप पुट साइड की बात करोगे तो पुट साइड देखो क्या दिखेगा आपको, उन्नीस सात सौ पे आप देखोगे तो एक लाख सत्रह हज़ार के आसपास, मतलब कि अगर ये फॉल करा तो आपको एक अच्छा मूव दिखेगा नीचे की साइड जो उन्नीस छः सौ साठ तक जा सकता है, फिर फर्दर ऊपर की तरफ खींच देंगे। अगर खसका अच्छी तरीके से तो इमीडिएट सपोर्ट फिर क्या होगा, उन्नीस पाँच सौ अस्सी होगा, क्योंकि उन्नीस छः सौ पे एक लाख के आसपास यहाँ पे भी पुट राइट हो चुकी है, तो ठीक ठाक नंबर दिख रहे हैं उन्नीस छः सौ और सात सौ के पास। तो इमीडिएट यही सपोर्ट है। अगर ये सपोर्ट निकल गया डेफिनेटली फिर फर्दर फॉल आपको अच्छा मिलेगा, डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट जो होंगे फिर वो अच्छे फॉल करेंगे आने वाले समय में। तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बने हुए हैं, इनको आपको ध्यान में रख के चलना है, ठीक है। सो जिस तरह के जिस तरह भी निकलेगा तो डेफिनेटली अच्छे अच्छे फॉल आपको नीचे की तरफ दिखने वाले हैं।
अगर मैं बात करूं Banknifty की, तो देखो Banknifty में क्या दिख रहा है, Banknifty के अंदर आइसलैंड रिवर्सल का फॉर्मेशन हो चुका है, ठीक है ना। मैंने आपको पहले बताया था एक, एक दिन के चार्ट पे और एक घंटे के चार्ट पे अगर देखोगे Banknifty को तो इसके अंदर आपको आइसलैंड रिवर्सल दिखेगा और ये बहुत बड़े गैप अप, पहले गैप अप पड़ा था और अब गैप डाउन पड़ा है, तो इसके कारण एक आइसलैंड रिवर्सल बन चुका है और इसके अंदर आपको मोमेंटम दिखने वाला है, एक से दो दिन मोमेंटम रहेगा तो फर्दर मूव आपको दिखने वाले हैं पक्का। तो इसमें आपको क्या ध्यान रखना है, देखो अब इसमें आपको क्या ध्यान रखना है कि मैं इसकी बात करूं अपसाइड की, अगर Banknifty की बात करूं अपसाइड की यानी कि कॉल साइड की बात करूं तो इंपॉर्टेंट इसके लिए अभी जो रेंज निकलने वाली होनी चाहिए वो है तैंतालीस छः सौ के ऊपर, ठीक है। अगर ये तैंतालीस छः सौ के ऊपर टिका, फर्दर मूव अगर इस रेंज के ऊपर टिकता है, तैंतालीस छः सौ के ऊपर टिकता है, तो पहला मूव छोटा होगा तैंतालीस हज़ार सात सौ बीस का, मतलब कि कहाँ पे आता हुआ दिखेगा, इस रेंज पे आता हुआ दिखेगा पहला मूव, ठीक है। अगर तैंतालीस हज़ार सात सौ के ऊपर निकल गया, टिक गया, पंद्रह बीस तीस मिनट तक टिक गया इसके ऊपर, तो फिर फर्दर मूव होगा जहाँ पे इसने आज का डे हाई बनाया है वो है आपका तैंतालीस हज़ार आठ सौ चालीस के पास, तैंतालीस हज़ार आठ सौ चालीस के पास जाता हुआ दिखेगा। अगर ये तैंतालीस हज़ार आठ सौ चालीस के ऊपर टिका तभी आपको ये गैप फिल करेगा, ये गैप है जो गैप फिल होगा तो फर्दर मूव होगा चवालीस हज़ार का और फिर चवालीस हज़ार एक सौ साठ वाला, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, अगर किसी कारणवश गैप अप आ जाता है इसके अंदर, ठीक है, यहाँ से गैप अप लग जाता है और इमीडिएट ये तैंतालीस हज़ार आठ सौ पचास की रेंज में जाके खुलता है तो डेफिनेटली फिर यहाँ पे ये हर्डल लेगा। अगर इसने यहाँ पे हर्डल लिया तो फर्दर फॉल कर जाएगा नीचे की तरफ, तो आपको पुट लेके चलना है यहाँ से अपनी, ठीक है ना। अगर बड़ा गैप अप आ जाता है किसी कारणवश तो फिर आपको देख लेना है किस रेंज में खुल रहा है। अगर आठ सौ पचास वाली रेंज में खुल रहा है तो फिर आप वेट कर लेना पच्चीस तीस मिनट और फिर यहाँ से अपनी पुट लेके चलना है। तो फिर अपनों अगर यहाँ पे नहीं ऊपर ब्रेक कर पा रहा, ऊपर नहीं निकल पा रहा तो पुट प्ले करना और अपना अकॉर्डिंग टू प्रॉफिट बुक करके चलना है। अगर ये इसके ऊपर निकला तो डेफिनेटली फिर ये, ये गैप फिल करने चला जाएगा जो इसको चवालीस हज़ार की रेंज में लेके जाने वाला है। तो ध्यान रखना है चवालीस हज़ार फिर चवालीस एक सौ साठ की रेंज में जाता हुआ दिखेगा अगर ये तैंतालीस आठ सौ पचास के ऊपर निकलता है तो, ठीक है। ये बात होगी हमारी अपसाइड की। अगर मैं बात करूँ डाउन साइड की Banknifty में, तो देखो डाउन साइड आपको क्या ध्यान रखना है, अगर Banknifty तैंतालीस हज़ार पाँच सौ बीस के नीचे टिके, ठीक है, एक इंपॉर्टेंट लेवल है इसका तैंतालीस हज़ार पाँच सौ बीस का, अगर इस लेवल के नीचे ये चला जाता है, फॉल करता है, इस लेवल के नीचे फॉल करता है, तो एक फर्दर फॉल आपको मिलेगा इसका तैंतालीस हज़ार चार सौ का, ठीक है। अगर ये तैंतालीस हज़ार चार सौ भी निकालेगा तो फर्दर फॉल होगा तैंतालीस हज़ार दो सौ अस्सी का। ये लेवल आपको ध्यान रखने हैं। डाउन साइड में अगर Nifty बैंक फॉल करता है तैंतालीस हज़ार पाँच सौ बीस के नीचे तो पहला टारगेट आपका होगा तैंतालीस चार सौ, तैंतालीस चार सौ पे रुका तो प्रॉफिट बुक करना है। अगर फॉल करा वहां से भी तो तैंतालीस दो सौ अस्सी सेकंड टारगेट आपको अचीव होगा जो Banknifty में आता हुआ दिखेगा डाउन साइड में। जिस हिसाब से आज इसने ये फॉल किया और गैप फिल नहीं किया तो कहीं ना कहीं ये इंडिकेशन दे रहा है कि क्या पता ये फर्दर फॉल करता हुआ दिखे तैंतालीस हज़ार चार सौ और दो सौ अस्सी वाली रेंज की तरफ, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाले हैं, इनको आपको ध्यान रखना है। और मैंने कल आपको बताया भी था Banknifty के अंदर एक इंपॉर्टेंट लेवल मैंने आपको बोला भी था। मैं तो कल क्या बोला था, देखो इतना बड़ा गैप डाउन को तो अंदाज़ा नहीं था, पर एक इंपॉर्टेंट मैंने क्या लेवल बोला था तैंतालीस हज़ार सात सौ का, ठीक है। मैंने कहा था तैंतालीस हज़ार सात सौ अगर फॉल कर गया, कल मैंने बोला था तैंतालीस हज़ार सात सौ फॉल करेगा तो आपको फर्दर फॉल दिखने वाला है नीचे की तरफ। मैंने लेवल नहीं दिए थे, पर एक इंपॉर्टेंट लेवल ये बताया था तैंतालीस हज़ार सात सौ तक के लेवल मैंने आपको कल दे दिए थे कि इस तरफ Nifty बैंक आता हुआ दिख सकता है आपको। तो एग्जैक्टली आप देखा भी होगा तैंतालीस हज़ार सात सौ के आसपास काफ़ी टाइम बिताई भी है इसने, ठीक है। फिर फर्दर फॉल कर गया था तैंतालीस हज़ार पाँच सौ तेरह का लो भी बनाया इसने, तो ठीक ठाक फॉल हुआ है Nifty बैंक के अंदर। तो अगर आपने मेरे कल का वीडियो देखा भी होगा उसमें मैंने आपको बताया भी, एक चीज़ भी मेंशन की थी जिस हिसाब से वहाँ पे कॉल और पुट राइट हो चुकी थी ना, काफ़ी बड़ी मात्रा में दोनों साइड कॉल और पुट राइट हो चुकी थी। तो आपने देखा ना, अगर जिस साइड भी मार्केट निकलता है और सस्टेन करता है तो डेफिनेटली फिर उनको पैनिक मचता है, ठीक है। तो पुट वालों को डर लगा तो हमारे पुट वाले जितनी पुट राइट करके गए थे भगे हैं वहाँ से, तो ये फर्दर फॉल उसी के कारण हुआ ये, ठीक है। तो जो भी डाटा दिए जा रहा है उसको ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए आपको, और जो बताया जाए उसको फोकसली वॉच करना चाहिए ताकि आप मार्केट से पैसा बना सकें, ठीक है। अब देखो ओ आई डाटा में क्या दिखेगा आज, हमारी एवरेज क्लोजिंग तैंतालीस हज़ार पाँच सौ तिरासी पे आई है Banknifty की। तो आप अगर देखोगे छः सौ पे देखोगे तो कितना एक लाख सत्ताईस हज़ार के पास कॉल राइट हो चुकी है, तैंतालीस सात सौ पे एक लाख पचानवे हज़ार, तैंतालीस आठ सौ पे दो लाख तिहत्तर हज़ार, मतलब कि जितने भी नंबर देखोगे ना चवालीस हज़ार तक नंबर देख लो आप, दो लाख चौवन हज़ार, मतलब कि पुट राइट कर कॉल राइट करने वाले अभी भी बहुत ज़्यादा मात्रा में कॉल राइट करके गए हैं Banknifty के अंदर। तो इनको पता नहीं कितना कॉन्फिडेंस आ रहा है कि ऊपर जाएगा नहीं यहाँ से, अगर ऊपर निकलेगा ना तो डेफिनेटली फिर एक अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग दिखेगी। अगर ये तैंतालीस हज़ार आठ सौ पचास के ऊपर टिक गया ना तो डेफिनेटली डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट की काफ़ी अच्छा मूव मिलने वाला है, फिर पता चलेगा जितने ये कॉल राइट करके जा रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट नंबर है, काफ़ी मात्राएँ कॉल राइट होकर जा रही हैं, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है आपको, ठीक है ना। आठ सौ तैंतालीस आठ सौ पचास एक इंपॉर्टेंट नंबर होने वाला है, इसके ऊपर टिकेगा तो डेफिनेटली डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट के बहुत अच्छा मूव मिलेगा ऊपर की साइड का, ठीक है। अब वहीं पुट साइड देखोगे तो सब भग चुकी है, मतलब कोई बड़ा नंबर बचा ही नहीं है। अगर आप देखोगे तैंतालीस पाँच सौ पे देख लो तो तैंतालीस पाँच सौ पे एक लाख चवालीस हज़ार, बस यही नंबर दिख रहा है तैंतालीस पाँच सौ पे। तो मैं वही बोल रहा हूँ, अगर ये खसकेगा तो डेफिनेटली फॉल करने वाला है तैंतालीस दो सौ अस्सी की तरफ। तो अभी बस यही नंबर यहाँ पे टिका हुआ है, बाकी सारे भग चुके हैं। और इस साइड बहुत ज़्यादा मात्रा में मतलब कि कॉल राइट हो चुकी हैं, तो डेफिनेटली अगर फंसना हुआ तो इनको ट्रैप कर लिया जाएगा, इतनी ज़्यादा मात्रा में कॉल राइट करके गए हैं तो ये पकड़े जाएंगे बहुत बुरी तरीके से। तो ध्यान रखना, अगर ऊपर निकलेगा तो वेट कर लेना, तो शॉर्ट कवरिंग बहुत अच्छी होने वाली ऊपर के लिए, तो जिस हिसाब से यहाँ पे कॉल आउट हुई है तो ये क्लियर कट इंडिकेशन दे रहे हैं। अगर मंडे के दिन कुछ भी उल्टा होता है तो पहले पिटेंगे फिर कॉल वाले जितने भी राइट करके गए हैं, तो काफ़ी काफ़ी अच्छा मूव होगा तैंतालीस आठ सौ पचास के ऊपर से, ठीक है। तो केयरफुली वॉच करना, जैसा मूव मिलेगा उसके अकॉर्डिंगली प्ले करना है आपको, ठीक है। चीज़ों को प्रॉपर तरीके से लर्न करें, सीखें। स्टॉक मार्केट सीखने की चीज़ है, जितना टाइम बिताएंगे उतना अच्छा आप ट्रेडर बनेंगे और आने वाले समय में एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा पाएंगे जो आप डेली चाहते हैं, पाँच हज़ार दस हज़ार वो आराम से कमा सकते हैं। अगर आपके पास प्रॉपर तरीके से एजुकेशन होगी स्टॉक मार्केट की, डेफिनेटली आप अच्छा पैसा कमा के एक लाइफ सेट कर सकते हैं इसके माध्यम से भी, ठीक है। तो चीज़ों को सीखते रहें। अगर आपको चीज़ें ठीक लग रही है, समझ आ रही हैं तो लाइक करें। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई चीज़ है तो कमेंट करें, हम उसका रिप्लाई करेंगे, वीडियो बनाएंगे उसके ऊपर, ताकि आपको चीज़ें अच्छी तरीके से समझा सकें। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी अपडेट होगी हमारे चैनल, चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और कोई भी नई अपडेट होगी तो वो हम अपनी तरफ से आप तक पहुँचा देंगे। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching video friend, thank you, bye bye, thank you friends.